2004 में जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने तो भारत की इकोनॉमी दसवें स्थान पर थी। 2004 से लेकर 2014 तक मनमोहन सिंह के राज में भारत की इकोनॉमी दसवें स्थान से लेकर ग्यारहवें स्थान तक पहुंच गई। इसके बाद 2014 से लेकर 2024 तक यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के राज में भारत की इकोनॉमी ग्यारहवें स्थान से पांचवें स्थान पर आ गई है। और नरेंद्र मोदी जी ये भी कहते हैं कि 2024 में भी उनका ही राज रहा तो भारत की इकोनॉमी तीसरे स्थान पर पहुंच जाएगी। दरअसल इस बात को लेकर एक रिपोर्टर ने जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कहा कि आप तो भारत की इकोनॉमी को तीसरे स्थान पर ले जाना चाहते हैं, पर इसके विरोध में जो लोग आवाज उठा रहे हैं, आपको नहीं लग रहा कि कुछ लोग इन्हें रोकने की भी कोशिश कर रहे हैं? दरअसल इस बात को लेकर नरेंद्र मोदी जी ने क्या रिप्लाई किया है, जरा आप भी इसे सुनिए।
विरोध और ये जो तीव्रता है, इसकी उम्र चार जून तक है। चार जून के बाद न उनकी हैसियत होगी, न उनका हौसला होगा। सिर्फ और सिर्फ मेरे देश की ताकत होगी। मैं देख रहा हूं पूरी दुनिया भारत के चुनाव को इन्फ्लुएंस करने के लिए कोशिश कर रही है, जो कि उनको नहीं करना चाहिए।
ये सारी बातें जानने के बाद आपको क्या लगता है कि प्रधानमंत्री कौन होना चाहिए? अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें।